देश भर में हुई भारी बारिश की खबरों से तो आप रूबरू होंगे ही इस बीच गोदावरी नदी का जलस्तर बढ़ने से तेलंगाना में बाढ़ आ गई है कुछ मीडिया चैनल्स ने ये वीडियो चलाते हुए दावा किया कि ये हाल में आई बार्ड के दोरान किया गया रेस्क्यू मिशन है इंडिया टुड़े ने ये वीडियो तेलंगाना में हाल में आई बार्ड का बताया वही टाइमसनाव और इस ग्रूप की हिंदी चैनल टाइमसनाव नव भारत ने भी ये वीडियो चलाते हुए ऐसा ही दावा किया मिरर नाव, जी बिहार जारखंड, टीवी नाइन कन्नड ने ये वीडियो इसी दावे के साथ चलाया है ये वीडियो हाल में आई बार्ड का बताते हुए ट्वीट भी किया गया है जिसमें News 18, News Agency INS, Telangana Today, Telego Stop, Mirror Now, Times Now, The New Indian Express के पत्रकार वी वी बालकृष्ण शामिल है लेकिन Alt News ने इस वीडियो की जाच की तो पाया कि मीडिया संगठनों ने असल में गलत जानकारी दी है The New Indian Express के पत्रकार वी वी बालकृष्ण के ट्वीट पर कई यूजर्स ने रिपलाई किया और बताया कि ये वीडियो पुराना है और आंध्रप्रदेश का है इस आधार पर कीवद सर्च करने से हमें 20 नवंबर 2021 की हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट मिली जिसमें वाइरल वीडियो का स्क्रीन ग्रेब पोस्ट किया गया है दरसल ये वीडियो आंध्रप्रदेश के अनन्तपुर जिले में चित्रवती नदी में आई बाड का है तब बाड में फसे 10 लोगों को एर फॉर्स की मदद से रेस्क्यू किया गया था एंडी टीवी के रिपोर्ट में भी वाइरल वीडियो के विजूल्स है 2021 के यूटूब वीडियो का फ्रेम वाइरल वीडियो से मेल खाता है यहां साफ हो जाता है कि ये वीडियो हाल में आई बाड का नहीं है 19 लवंबर 2021 को इंडियन एर फॉर्स ने भी इस रेस्क्यू आपरेशन के बारे में ट्वीट किया था कुल मिलाकर मीडिया और्गिनाइजेशन्स ने आंधर प्रदेश में 2021 में आई बाड का वीडियो हाल में तिलंगाना में आई बाड का बता कर चला दिया कर दो